मैं आपने यूटूब चैनल कुलदिप कुमार मैं आपका हारदिक स्वागत करता हूं तो दोस्तों कैसे होगा उमीद करता हूँ आप अच्छे ही होंगे तो आज हमने चैनल को सब्सक्राइब कर लेजे सब्सक्राइब करके बैल ऐकन को क्लिक कर दीजे जिससे आपको notification मिल सके और मैं part time work and electronic item demo के लिए वीडियो लाता रहता हूँ तो मैं आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजे और bell icon पर click कर लीजे इससे आपको notification मिल सके और आपको वीडियो को देख सके तो दोस्तो हम बात करने है Panasonic refrigerator Panasonic world का number one refrigerator है जो कि Japanese technology के अंदर है दोस्तो अगर नीचे जलते है electricity consumption 205 unit per year आपको electricity 205 unit खपत करेगा ये एक साल का एक साल में 365 दिन होते है 365 दिन में 205 unit ही खपत करेगा मतलब आपके हर महीनी का 136 से 140 रुपे बिजली के बिल से ज़्यादा नहीं आएगा यहां आप से 194 liter जो की लेटिस्ट रेफिजरेटर है पैनसोनिक के अंदर आपको 10-year warranty मिलती है 10-year warranty on the compressor इसमें फिरिज की warranty आपको एक साल के मिलती है 10 साल तक इसकी compressor की आपको warranty मिलती है दोस्तों अगर इसका डिजाइन देखे तो आपको डिजाइन बहुत ही प्यारा लगए अट्रक्टिव लगएगा जो कि 3D लेमिनेट शीट के अंदर इसका डिजाइन दिया हुआ है इसमें आपको हैंडल मिल जाएगा हैंडल की नीचे आप देखे जो दोर डोर लोक की फैसलिटीज मिल जाएगी कि और बहुत अच्छा फ्रेज़ हैं इसके शकी इंटियर डिजैन की बात करते हैं में सबसे उपर इउपर इसको आपको मिलता है इसका फृजर बाक्स जोकी ट्रांस्पीरेंट शेल में बना हूआ है ट्रांस्परेंट बॉक्स है, फुली ट्रांस्परेंट है, अगर इसके साइड में देखें तो थर्मोस्टर लगवा है, नॉफ और थर्मोस्टर जिससे आप विंटर, मॉंसुन, समर, आप इसमें सेट कर सकते हो, इससे नीचे चिले ट्रे दे रखिए, मल्टी परपस चिले हैं दोस्तों जिसमें आप दूद वगर के साथ साथ इसमें आप वेजिटेबल भी रख सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, मल्टी परपस ही है, इससे नीचे उतर के देखते हैं तो दोस्तों इसमें आपको टफन ग्लास की फैसलेटिस मिल रही है, टफन ग्लास मतलत जिसमें आप सो किलो तक 80 केजिस से 100 केजी तक वेट एक्सो कर ले गई है, वेट रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, इसको आप एड़्जेस्ट भी कर सकते हो, इस शेल को आप एड़्जेस्ट भी कर सकते हो, नीचे जलते हैं दोस्तों, तो नीचे आपको हैनी कॉम वेज बॉक्स कवर मिलता है जो कि जिसकी क्वालिटी काफी अच्छी है कि हरुमिनिटी कंट्रोलर दे रखा है जिसमें आपको एर कितनी अंदर पहुंचा निया वेजेटेबल बॉक्स के अंदर वह आप सैट कर सकते हो वेजेटेबल बॉक्स की अगर बहुत सो बात करें हम तो वे वह अनुद्धाय इसके अगेंस के में यहां डेज्स दे डिसके आट तो हाफ शचाह दे रखी और उसक्टalon डिंग्रोर जोगली अच्छी है इसके नीचे जो सैल्स लिर Напр iPhones जे रखने इसमें आप तू लिट्र की बोतल तक रख सकते हो दो लिट्र की बोतल आप आराम से रख सकते हो ठीक है इसके नीचे वाली रैक के अंदर More Bottles का स्पेस जे रखा है More Bottles लाओब छोटी बोतले आप इसके अंदर रख सकते हो इसकी quality काफी अच्छी है इसको आप निकाल कर साफ भी कर सकते हो इसकी धुलाई भी कर सकते हो इसकी गैसकिट की बात करें तो anti-fungal गैसकिट दे रखी है जो कि आप निकाल कर इसकी धुलाई करकर इसको वापस लगा सकते हो डोर के पफ की बात करें तो डोर का पफ काफी अच्छा है काफी मजबूत है और कॉलिटी शांदार है ला जवाब है अगर आप इसके उपर देखते हो तो आपको लेधर कोटेट शीट मिलती है लेधर कोटेट शीट मतलब अभी जो पुरानी फिरजों के अंदर आपको यहाँ पैंट का पैंट डिजाइन दिखता होगा लेकिन वो पैंट डिजाइन से अभी लेधर कोटेट शीट कर दिये जिससे ना जंग लगती है ना स्क्रेचर्चर्स आते हैं और नहीं वो पैंट हटता है अंदर का इंटेइर वापर देख सकते हो आप दोस्तों अगर इस फिरिज की बात करो 194 लीटर रेफिजरेटर बहुत अच्छा लीटर रेफिजरेटर दे रखा है पैनासोनिक नहीं बहुत अच्छा रेफिजरेटर निकाला है इसकी सबसे अच्छी खास बात यह है कि इस स्क्रिज के अंदर जो कंप्रेशन लगा हुआ है वो आपकी 49% एनरजी सेविंग करता है बिजली 49% एनरजी सेव करेगा आपकी और इसमें जो सिस्टम दे रखा वेजिट बर बॉक्स यह बहुत अच्छा दिया है इन्विल्ड एक ट्रे बहुत अच्छी फैसिलिटी थे इसकी रस्ट प्रोब बॉड़ी है तो मेरे इसाब से अगर आप यह फिरिज लेने वाले हो तो बहुत अच्छी फिरिज है और आप इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो ओके दोस्तों अगर आपको यह मेरे वीडियो पसंद आया है तो आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे और बैल आइकन पर क्लिक कर लीजे इससे और कोई वीडियो आएगा और कोई फिरिज electronic item and mobile demos relative में वीडियो लाता रहता हूँ और मैं आपको provide भी कराऊंगा और आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजे बैल आइकन पर क्लिक कर लीजे जिससे आपको मेरे वीडियो notification की द्वारा मिलते रहें ओके ठेंक्यू